S M news में आपका हार्दिक स्वागत है। नौ अगस्त को जो भारतीय samvidhan को जलाया गया, हमारे बीच में भानु प्रताप जी, आइए हमसे जानकारी लेते हैं, क्योंकि वो supreme court के अंदर लॉयर हैं, जिस samvidhan की कसम खा के मेंबर ऑफ parliament और विधायक आते हैं, अभी उन्होंने किसी भी तरीके से कोई संज्ञान नहीं लिया। सर, आपका S M news में आपका हार्दिक स्वागत है।
बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद।
सर, जो भारतीय samvidhan को जलाया गया, जिस samvidhan की कसम खा के मेंबर ऑफ parliament और विधायक आते हैं, अभी तक इस पर उन्होंने कोई प्रतिक्रिया नहीं दी है, आपका क्या कहना है?
ये देखिए, इससे ज़्यादा दुखद कोई और हो नहीं सकता कि desh ki rajdhani में जहां supreme court भी है, हाई कोर्ट भी है, sansad भी है, kendr sarkar भी है, rajay sarkar भी है, पर अभी तक किसी ने भी ये जो चंद गुंडे आकर और इन्होंने samvidhan को जलाया और देशद्रोह का काम किया, उनके खिलाफ कोई कार्रवाई अभी तक नहीं की। और मुझे सबसे ज्यादा दुख इस बात का है क्योंकि अगर हम देखें ध्यान से तो जो कुकृत्य उन्होंने किया उसमें उन्होंने दो चीज की, samvidhan को जलाया, मनुवाद जिंदाबाद के नारे लगाए और samvidhan मुर्दाबाद के नारे लगाए, बाबा साहब डॉक्टर ambedkar के मुर्दाबाद के नारे लगाए। तो सीधा सीधा अगर देखा जाए तो उनका टारगेट दलित समाज के लोग हैं, इसीलिए सब कुछ उन्होंने किया है। तो वैसे तो संसद में बैठे जितने भी लोग हैं, जितने भी सांसद हैं, उन सभी को, प्रधानमंत्री को, सारे मंत्रियों को, kendr sarkar को, supreme court को संज्ञान लेना चाहिए था, सुमोटो लेना चाहिए था, लेकिन कोई कार्रवाई नहीं की। पर कम से कम दलित समाज के जो नेता हैं, जो अपने आप को दलित समाज का मुखिया बताते हैं, जो दलित समाज का खैरख्वाह बताते हैं, जिनमें मोटे मोटे से नाम आप गिन सकते हैं, चाहे रामविलास पासवान हो, kendr sarkar में मंत्री हैं वो, और चाहे जो है ये रामराज उदित राज जी ने बोलते हैं वो हों, चाहे जो है रामदास आठवले जी हों, ये जितने भी नेता हैं और अपने आप को बहुत बड़ा दलितों का हमदर्द कहती हैं, सावित्रीबाई फुले जो बीजेपी की एम पी हैं, ये सारे के सारे जो बैठे हैं, क्यों इनके मुंह पे ताला लगे हैं? क्यों बोलते नहीं है ये? समाज इनका नहीं है क्या? संसद इनकी नहीं है क्या? samvidhan इनका नहीं है क्या? इनकी ड्यूटी नहीं है क्या? इन्हें बोलना नहीं चाहिए क्या? पर सारे के सारे मुंह पे ताले लगाए बैठे हैं। मुझे कहने में बहुत दुख हो रहा है, लेकिन ये बात फिर इन्होंने एक बार सिद्ध कर दी है कि जिस पार्टी में बैठे हैं उसी पार्टी के बंधुआ मजदूर है ये। देश को आग में झोंकने की कोशिश की जा रही है, लेकिन ये सारे के सारे चुप बैठे हैं। और मैं तो समझता हूं कि देशद्रोह का इन्होंने काम किया है, इन पर रासुका लगनी चाहिए, देशद्रोह के मुकदमे में इन्हें अरेस्ट करके गिरफ्तार करके अंदर भेजा जाना चाहिए।
मैं समाज से एक चीज और कहना चाहूंगा साथियों, भड़कावे वाली बात है, भड़कावे वाली कार्रवाई है, विशेषकर दलित समाज को टारगेट किया गया है। हमें बहुत संभल के चलना है, बहुत सोच समझ के कदम उठाना है और इनके भड़कावे में नहीं आना। कोई भी हमें कार्रवाई, उकसावे वाली कार्रवाई में ट्रैप नहीं होना, इनके जाल में नहीं फंसना, क्योंकि ये चाहते ये हैं कि दो हज़ार उन्नीस के इलेक्शन से पहले किसी भी तरह से जाति के नाम पर, धर्म के नाम पर, samvidhan के नाम पर दंगा हो। जिस मनुवाद के वो नारे लगा रहे हैं वो वही मनुवाद है ना जो इस देश की पचास प्रतिशत आबादी यानी औरतों को पैर की जूती समझता।